कोरोना संक्रमण को देखते हुए गृह विभाग के निर्देशों पर बंद की गई अंतर्राज्यीय रोडवेज बस सेवा फिर से शुरू होने जा रही है। कल से हरियाणा के लिए फिर से रोडवेज सेवा को शुरू किया जा रहा है। इसके लिए आज से ऑनलाइन टिकट बुकिंग शुरू हो चुकी है और इसी के साथ रोडवेज ने राज्य में भी अपनी सेवाएँ बढ़ा दी हैं, जिसमें अब तहसील मुख्यालयों और बड़े कस्बों को भी रोडवेज सेवा से जोड़ा जा रहा है, जिसमें आज से रोडवेज ने 200 रूट पर 500 ट्रिप रोडवेज बसों का संचालन शुरू कर दिया है, जो जयपुर के ट्रांसपोर्ट नगर दुर्गापुरा 200 फीट बाईपास और चौमू पुलिया से 40 रूटों के लिए बसें संचालित हो रही हैं। बसों के संचालन के लिए सुरक्षा मापदंडों की पालना के लिए बसों के परिचालक को थर्मल गन उपलब्ध करवाई गई है और साथ ही आवश्यकता को देखते हुए ज्यादा से ज्यादा मार्गों पर बसों की संख्या बढ़ाने और बसों के मार्गों के फेरे में भी बढ़ोतरी की जा रही है।
जयपुर में करीबन 40 शेड्यूल जो संचालित किए जा रहे हैं नए, उन शेड्यूल्स के लिए हमारे पास जयपुर में सीकर साइड के लिए चौमू पुलिया है, Ajmer, ब्यावर, जोधपुर इस साइड के लिए पश्चिमी Rajasthan के लिए 200 फीट बाईपास है और दक्षिणी Rajasthan के लिए अपने दुर्गापुरा है और इधर Bharatpur, दिल्ली, Alwar वगैरह के लिए, धौलपुर के लिए ट्रांसपोर्ट नगर में हमारे बस स्टैंड जहाँ हैं वहाँ अपने कर्मचारी को लगा रखा है। वहाँ वाहन पहुँचते ही वाहन को सैनिटाइज किया जाता है और यात्रियों की थर्मल स्कैनिंग की जाती है। उसके बाद यात्रियों को मास्क सहित चेक करने के बाद अंदर बैठाया जाता है और चालक परिचालक को सख्त हिदायत दी जाती है कि भाई यात्री स्टैंडिंग में नहीं ले जाएँ और वाहनों को रवाना किया जाता है।